रासायनिक हथियारों ने विभिन सभिताओं और समय अव्धियों में युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। यह वीडियो प्राचीन काल से लेकर आधुनिक युग तक रासायनिक हथियारों के एतिहासिक उप्योग को प्रदान करता है। Ancient and medieval times. प्राचीन युनानी मिथकों और महाकाव्यों में ट्रोजन युद्ध के दौरान जहरीले तीरों और जहरीले भोजन पानी का उल्लेक है। भारतिया महाकाव्यों में जहर और रासायनिक हथियारों के इस्तेमाल का उल्लेक है। चीनी लेखों में युद्ध में जहरीले धुए और जहरीले पौधों के इस्तेमाल का वर्नन किया गया है। जहरीले पौधर के इस्तेमाल के लिए लियोनार्डो दा विंची का प्रस्ताव। लंबी नाव पर पौधर के रूप में जहर फेको। चाक आसनिक के महीन सलफाइड और पौधर वडेग्रिस को छोटे मैंगोनेल के माध्यम से दुश्मन के जहाजों के बीच फेका जा सकता है और वे सभी जो सास लेते समय पौधर को अपने फेफरों में लेते हैं उनका दम भुट जाएगा। हेराबंदी में आग लगाने वाले गोले और बदबुदार बरतनों का उप्योग। समुदरी डाकू कैप्टन थॉम्सन द्वारा पाउडर फ्लास्क क्रेनेट गोले और बदबुदार बरतनों का उप्योग। किंग राजवंच द्वारा नौसनिक अभियानों में बदब भोटने वाले मिश्रंग का उप्योग. 1899 के हेक सम्मेलन में दम भोटने वाले गैस प्रक्षेप्यों पर प्रतिबंद लगाया गया. World War I. यप्रस की दूसरी लड़ाई के दौरान जर्मनी द्वारा गोले और कंस्तरों में जहरीली गैस का उप्योग. रावलपिंडी प्रयोग के बारे में भी हम यही कह सकते हैं. रावलपिंडी प्रयोग ब्रिटिश भारतिय सेना के 500 से अधिक भारतिय सेनिकों पर पोटन डाउन के ब्रिटिश वैग्यानिकों द्वारा किये गए प्रयोगों की एक श्रिंखला थी. ये प्रयोग द्वितिय विश्व यूद्ध से पहले और उसके दौरान रावल पिंडी में हुए थे. विभिन रासायनिक एजेंटों की तैनाती और उनके विनाशकारी प्रभाव. नागरिक हताहत और चेताबनी प्रनालियों की कमी. इंटिवर पीरियड. रासायनिक हतियारों पर प्रतिबंध लगाने के लिए 1925 में जिनेवा प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर. 1920 में इराकी विद्रोह के दौरान मेसोपोटामिया में ब्रिटिश द्वारा रासायनिक हतियारों के इस्तेमाल का आरोप. नोम चॉम्सकी ने दाव प्राची विद्रोहियों के खिलाफ सोवियत संग द्वारा जहरीली गैस का उप्योग. शिंजियान पर आक्रमन के दौरान सोवियत संग द्वारा मस्टर्ड गैस का उप्योग. कंक्लूजिन्स